हेलो फ्रेंज कैसे हैं आप सभी लोग कुछ दिन पहले मैंने आइफोन 10 और 10R के उपर रीवीडियो बनाया था उस वीडियो में मैंने iOS अपडेट को लेकर भी बात किया था आप चाहें तो इस वीडियो को देख सकते हैं आई बटन और डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा लेकिन आइफोन 11 के रीवीडियो में iOS अपडेट से रिलेटेट कोई भी बात मैंने नहीं किया था तो आज की इस वीडियो में मैं यही डिसकस करने जा रहा हूँ कि आई फोन 11 में कितने iOS अपडेट और मिलने वाले हैं फ्यूचर में तो चले इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो फ्रेंस आई फोन 11 लाँच हुआ था 2019 में iOS 13 के साथ और जैसे ही iPhone 12 लाँच हुआ तो iOS 14 का अपडेट भी iPhone 11 को मिल चुका है अब इस iOS अपडेट के ट्रेंड को देखकर हम ये प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि आई फोन 11 को मिनिमम कितना iOS अपडेट मिलेगा ही मिलेगा तो अभी आप देख सकते हैं कि लेतेस जो iPhones हैं उनमें मिनिमम पांच iOS अपडेट तो मिल ही रहा है जैसे कि iPhone 6S Plus में मिला है अब iOS 15 के launch होने के साथ ही iPhone 6S में iOS update मिल रहा है या नहीं मिल रहा है ये देखकर पता चल जाएगा कि 5 updates से ज़्यादा updates मिल रहे हैं या नहीं iPhone को तो इससे ये तो confirm है कि कम से कम 5 iOS updates मिलेंगे ही iPhone 11 को इसका मतलब iOS 13 के साथ iPhone 11 launch हुआ था iOS 14 का update उसे मिल चुका है तो अब आगे आने वाले 4 सालों तक उसे update मिलना fix है यानि कि iOS 18 तक तो update मिलेगा ही मिलेगा iPhone 11 को सायद ये 19 या 20 हो जाए नहीं तो iOS 18 तो मिलेगा ही यानि कि iPhone 16 के आने तक या फिर कह सकते हैं 2012 तक ये एक prediction ही है हो सकता है ये extend हो जाए लेकिन ये कम तो नहीं ही होगा अब फ्रेंज आपको क्या लगता है iPhone 11 में आने वाले iOS update को लेकर कमेंट करके ज़रूर बताईएगा आज की इस वीडियो में बस इतना ही मिलूँगा अगले वीडियो के साथ तब तक के लिए मेरे चैनल को सब्क्राइब करना मत भूलिएगा पसंद आते हैं इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और आपके सपोर्ट के में बहुत ज़रत है तो प्लीज सपोर्ट करिएगा मिलते हैं नेक्स बहुत इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ भाइब कर दो प्लाइब कर दो कर दो आते हैं आते हैं ज़रत हैं वीडियो के साथ ज़रत हैं एक बहुत आपके साथ झाल झाल